हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल सोच पर प्रहार में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों यहां पर इस चैनल पर बात की जाती है जो नए नए जजमेंट आते हैं उन पे, या फिर कुछ कानूनी पहलुओं पे, या फिर आपकी स्ट्रेटेजी पे। तो दोस्तों ऐसी बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपसे करने वाला हूं। आप में से बहुत सारे लोग होंगे जो कि 498 की F.I.R. से प्रताड़ित हैं। क्या आपकी 498 की F.I.R. में और कोई धाराएं नहीं होती? होती हैं। 406 IPC भी होता है और इसके अलावा भी होती है, लेकिन आज मैं फोकस करने वाला हूं 406 IPC पे। दोस्तों ये बहुत बड़ी समस्या है सभी के सामने कि जब मैट्रिमोनियल विवाद होता है, पत्नी घर से जाती है तो कुछ मामलों में वो अपना सारा सामान एक साथ लेके चली जाती है, कुछ मामलों में थोड़ा थोड़ा करके ले जाती है और आप देखते रहते हैं, आप कुछ कर नहीं सकते, आप मना करते हैं। और कई बार ऐसा होता है कि सामान नहीं लेके जाती है, फिर बाद में जब कंप्लेंट करती है तो बोलती है मेरे को मेरा सामान वापस चाहिए। हालांकि ऐसे रेयर मामले होते हैं, अधिकतर मामलों में ले जाती है। अब पति सोचता है अरे मेरे पास उसका इतना सामान पड़ा है, पता क्या बोलता है, सामान वापस कैसे करूं? अरे मेरे भाई, वो आपके ऊपर इतनी सारी कंप्लेंट्स करा रही है झूठी झूठी, आप सामान वापस करने की सोच रहे हो कि सामान कैसे वापस करूं? आप सोचो आप उससे बचो कैसे। क्या ऐसे मामलों की कमी है जहां पे पत्नी सारा का सारा सामान उठा के ले जाती है और उसके बाद फिर F.I.R. दर्ज कराती है कि मेरा तो सारा सामान उन लोगों ने रख लिया। अब ऐसे में क्या करोगे? सारा सामान तो ले गई थी, अब क्या दोबारा से दोगे? नहीं दे सकते ना। तो आपकी F.I.R. में 406 IPC दर्ज हो जाती है। कितने सारे मामले ऐसे होते हैं जिनमें आप सामान वापस दे देते हो, उसकी रिकॉर्डिंग भी कर लेते हो, फिर भी 406 IPC दर्ज हो जाती है। कितने सारे मामले ऐसे होते हैं कि पत्नी घर से बैग भर भर के ले जा रही है, उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग आपके पास है, उसकी सीसीटीवी फुटेज है, लेकिन फिर भी 406 IPC दर्ज हो जाती है। और कितने सारे मामले ऐसे होते हैं जहां पर आप वुमेन सेल में पुलिस के सामने सामान वापस कर देते हो और आपको रिसीविंग तक नहीं मिलती है, उसके बाद भी 406 IPC दर्ज हो जाती है। तो फिर इस सब चीजों को देख करके, जो चल रहा है इसको देख करके, क्या आपको लगता है कि आपको सामान वापस करना चाहिए? और अब झूठे मामलों की वजह से आप सालों तक ट्रायल लड़ेंगे, सालों तक पैसा खर्च करेंगे, सालों तक हैरेस होंगे, इसका खामियाजा कौन देगा? लड़की को तो मेंटेनेंस मिल जाएगा, बाद में एलिमनी मिल जाएगी, आपको क्या मिलेगा? तो फिर उस सामान को स्त्रीधन के नाम पे वापस करने के लिए इतने उतावले क्यों? और इवन मैंने तो कई बार ऐसा देखा है कि आपने वापस कर भी दिया है, वो प्रेशर बना रहे हैं, हम ऐसा कर देंगे तो भाई साहब दोबारा भी देने को तैयार है। ये केवल आप अपनी कमजोरी शो कर रहे हो। अगर आपकी 498 की F.I.R. दर्ज हो रही है, जो कि मैक्सिमम मामलों में हो ही जाती है, तो भैया 406 को भी उसमें लड़ लेना। अगर वो झूठ बोल रही है तो कैसे प्रूफ करेगी? और कई मामलों में इस चीज का तो प्रूफ हो भी नहीं सकता कि सामान आपके पास है उसके पास है, मैट्रिमोनियल विवाद है, क्या पता किसके पास है। लेकिन आप लोग इस चीज को ऐसा पकड़ लेते हो कि बस हद नहीं है यार। अगर आपका, आपने कुछ सामान शादी में दिया था, वो मान लेते हैं अपना वाला सामान ले गई, आपका वाला आपके पास है, तो भैया तो उस सामान की जो कीमत है उससे आपको मुकदमे भी तो लड़ने हैं। तो मेरा इसमें सिंपल फेयर ओपिनियन यह है कि भैया अगर आपको लगता है कि आपके साथ जाती हो रही है, आपके साथ गलत हो रहा है, आप सामान दे भी रहे हो फिर भी आपसे दोबारा सामान मांगा जा रहा है, सामान आप दे भी रहे हो आपको रिसीविंग नहीं दी जा रही है, या फिर सामान लेने के बाद भी 406 IPC आप पे दर्ज हो रहा है, तो ऐसे केस में सिंपल आप मना कर दो कि भैया मेरे पास कुछ नहीं है। जब 406 लगनी है तो फिर ठीक है, फिर ट्रायल ही फेस कर लेंगे ना, फिर सामान वापस देने की क्या जरूरत पड़ी है। दूसरी चीज, यहां पर डर बहुत बड़ी भूमिका निभाता है, ये मैंने देख लिया भाई साहब।
ऐसे ऐसे लोग मैंने देख लिए जो बहुत अच्छी अच्छी प्रोफाइल में, लेकिन सामने वाला बंदा डरा देता है और वो डर जाता है कि भैया पता नहीं क्या होगा, कितने सालों जेल में रहना पड़ेगा। अरे यार इतने बड़े बड़े अपराधी घूम रहे हैं, ठीक है, आदमी हमने ऐसे ऐसे देख रखे हैं जो 302 का केस बना के आ रहे हैं और फ्रीली घूम रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, और बाद में एक्विटल भी हो जा रहा है उनका, और मोहल्ले भर में धाक भी जम गई। वो तो डरते नहीं है। आप लोग केवल इसलिए डरते हैं कि आपने शादी कर ली और आपकी पत्नी आपके ऊपर गलत इल्जाम लगा रही है। ये भैया पूरे तरीके से आपके ऊपर है, आप कितना डरते हैं। जितना आप डरोगे लोग आपको उतना और डराएंगे। हर जो बादल गरजता है उसके अंदर पानी नहीं होता है। वही सिकंदर जीवन का, बहादुरी से जिसकी प्रीत है, ज्ञान यही है जीवन का कि डर के आगे जीत है। आपकी आधी से ज्यादा समस्याओं का सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा जिस दिन आप डरना छोड़ देंगे, जिस दिन आप कह देंगे कि ठीक है अब देखते हैं, कोई बात नहीं, अब लड़के ही देखते हैं, ले लो कोर्ट से जो लेना है, करा लो मुझे जेल। आपको एक समय सीमा तक बिल्कुल चुप रहना चाहिए, शांत रहना चाहिए, लड़ाई झगड़ों से दूर रहना चाहिए। मेरा भी पर्सनल बिहेवियर यही है, मैं सबके साथ बहुत सॉफ्ट रहता हूं। लेकिन यदि कोई अननेसेसरी आपको छेड़ रहा है, यदि कोई अननेसेसरी आपको कुदेड़ रहा है, आपको जबरदस्ती पिन कान में डाल के उठा रहा है सोते हुए को, तो फिर ऐसे में भी क्या चुप रहोगे भैया? कानून लेडीज के फेवर में, ये आपको भी पता है, मुझे भी पता है, सबको पता है। इतना सारा, इतने सारे वीडियो जा रहे हैं, इवन हमारी जो ऑनरेबल कोर्ट्स हैं वो भी इस चीज को मान चुकी हैं बहुत बार, बहुत सारे जजमेंट्स में इस चीज को कह चुकी हैं कि मिसयूज हो रहा है। 498 के अधिकतर मामलों में मिसयूज होता है, किसको नहीं पता, ये सबको पता है। लेकिन इन सब के बावजूद आपको इतना स्ट्रांग बनना होता है कि आपको अपना पक्ष ऐसे सामने रखना है और दूसरे के सामने इतनी मजबूती से खड़े होना है कि दूसरा अपने घुटने टेकने पे मजबूर हो जाए। अभी कई लोग पता है ऐसे कमेंट कर देते हैं, साहब ऐसा है, बोलना तो बड़ा आसान होता है, करना बहुत मुश्किल होता है। भैया देखो, यहाँ दोनों काम होते हैं, जैसा मैं आपको वीडियो में दिखता हूं ना, ऐसे ही मैं वीडियो के बाहर हूं। जो हम बोल रहे हैं वही हम कर रहे हैं। आपकी जो जुबान होती है ना वो सब कुछ होती है। ऑब्वियसली मैं आप सब लोगों से पर्सनली तो कनेक्ट हूं नहीं, लेकिन आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनसे मैं पर्सनली कनेक्ट हूं, वो बहुत अच्छे से जानते हैं। जैसे मैं यहां बोल रहा हूं ऐसे ही मैं हर जगह पे बोलता हूं। हर जगह मतलब हर जगह पे, कि जो हम बोलते हैं वही हम करते भी हैं, और जो हम नहीं बोलते हैं वो हम डेफिनेटली करते हैं। डायलॉग हो गया है शायद किसी मूवी का, बट सच्चाई भी यही है। हंसते रहो, खुश रहो, डिप्रेशन में जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। दूसरों को डिप्रेशन में भेजना है, खुद डिप्रेशन में नहीं आना है, खुद मौज में रहना है। मौज लो, विपक्षियों को देख लेंगे।